सर्वोट चिनायले ने अपने निर्णे सुनाया उसमें उनने ये कहा कि भारत के सरकार इसके लिए न्यास बनाएं भूमिक इसके हैं इसे केकर छोड़ते तो कौन बनाना चाहिए ये सुप्रिम कोड के हैं ये कोई अप्रेक्शन तो किसी ने की नहीं थी लेकिन सुप्रिम कोड नहीं ये क्यों कहा इन सारे विश्वों कहें तो भारत सरकार उसके वे एक का इस देश के सांस्कृतिक धरोहर के इस देश के राष्ट्रियता के प्रतिक के साथ इस देश के भारत के सरकार समिधान यदी जुड़ए नहीं हैं तो इस मंदिर का और सरकार के कोई अलू कहें कि वो केवल इट नॉट दी लीगल कनेक्शन इट नॉट दी अड्मिनिस्ट्रेटिव कनेक्शन रिलेशन उसके साथ एक कल्चरल रिलेशन एक रेस्पॉंस भारंब में ही भारत स्वतंत्र होने के जो एक द्योतक है प्रतीक है वह केवल दिल्ली में सप्ता में बैटे हुए लोग बदल गए ये केवल स्वतंत्र नहीं होता अभी कल नई राष्ट्रिय शिक्षानीती क्यों घोश्चना होई किसे ने एक लेक लिके हैं मेकाले के शिक्षाप्दती से भारत को मुक्त करने के लिए आईसे शिक्षानीती के अवश्चता थी इसलिए भारत के मानसिक गुनामी से मुक्त करना स्वातंत्र है सांस्कृतिक गुनामी से मुक्त करना भारत के स्वाधिनता है वहिचारिक गुना में इसे भारत के लोगों को मुक्त करना देश की आजादी है अयोध्या में राम मंदर के निर्मान होना यह एक कोई रिलिजियस चीज नहीं है इसलिए कई बार इस संगर्श में राम जर्मुमी अंदोलन में इसके तताकतित विरोधी लोग मैं तताकतित इसलिए कह रहा हूँ उनको विरोध करने के इच्छा मन में थी कि नहीं मालूम नहीं लेकिन उनको विरोध करना था जो आंदोलन किये हैं उनका बहुत सारे इसके लिए सबूत है मैं उसमें नहीं जाओंगा आज, क्योंकि हमने अंदोलन के दोरान इन सारे विश्यों को बार-बार खेच चुके हैं, तो इसलिए ऐसे जो विरोध करने वाले लोगों ने सेक्यूलरिजम के एक का फिजूल चर्चा उनों ने उठे, मंदर निर्मान के डिमांड करना याने य जोद, तो सेक्यूलरिजम का अर्थ को भी विक्रुत किया, मंदर निर्मान के या मंदर के जो बात है भावना हैं, उसके पीछे के एक सांस्कृतिक चाह के राष्टियता के एक प्रकटे करने के अभी वेक्ति के बारे में भी उनके जानकारी नहीं थी, या जान बूज कर लोगन को बूलाने का प्रया सुनने किया